हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे corn और काजू की टेस्टी सब्जी। अगर आपको corn खाना पसंद है तो आपको ये सब्जी भी बहुत पसंद आने वाली है। टेस्ट इसका एकदम रेस्टोरेंट जैसा आएगा, बनाने में बहुत आसान है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च सबको रफली चॉप कर लिया है। छः से सात यहाँ काजू लिए हैं जिन्हें भी बारीक चॉप कर लिया है और इन्हें दस मिनट के लिए मैंने गर्म दूध में भिगो दिया है। सबको अब हम जार में डाल देंगे। काजू को भी हम दूध के साथ डाल देंगे और इसे एकदम महीन पीस लेंगे। यहाँ मैंने इसकी प्यूरी बना ली है, आप चाहे तो इसे एक बार छान भी सकते हैं। एक पैन लेंगे, पैन में आधा चम्मच जितना मैंने यहाँ घी लिया है। घी को गर्म होने देंगे। गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे। सात से आठ यहाँ पर मैंने काजू लिए हैं जिन्हें बीच में से स्लिट कर लिया है। इन्हें हम ऐड कर देंगे और लो फ्लेम पर इन्हें तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे। काजू को ऐसे सब्जी में भून कर डालने से टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। आप यहाँ चाहे तो काजू को स्किप भी कर सकते हैं, आप केवल corn से भी ये सब्ज़ी बना सकते हैं। तीन मिनट मैंने इसे लगातार चलाते हुए फ्राई कर लिए हैं। काजू हमारे भुन चुके हैं, इन्हें अभी हम एक प्लेट के ऊपर निकाल लेंगे। सेम पैन में ही यहाँ मैंने पानी डाला है। पानी में अब हम बॉईल आने देंगे। यहाँ पर मैंने एक कप कॉर्न्स लिए हैं, ये फ्रेश कॉर्न्स हैं, इन्हें हम डाल के बॉईल कर लेंगे। तीन से चार मिनट में हमारे कॉर्न्स 80 परसेंट तक बॉईल हो जाएंगे। बाद में 20 परसेंट हम सब्जी के साथ पका लेंगे। आधा चम्मच हम यहाँ पे नमक डालेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहे तो ये सब्जी फ्रोज़न corn के साथ भी बना सकते हैं। चार मिनट बाद कॉर्न्स हमारे बॉईल हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। तो गैस का फ्लेम हम यहीं पे ही बंद कर देंगे और इसे हम एक स्ट्रेनर के ऊपर निकाल लेंगे। सब्जी बनाने के लिए यहाँ कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच जितना ऑयल डालेंगे। कुछ हम इसमें खड़े मसाले डाल देंगे। मैंने यहाँ तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंग और इलायची डाली है। आधा चम्मच से थोड़ा कम हम इसमें जीरा डाल देंगे और सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक कि जीरा अच्छे से चटक ना जाए। अभी गैस का फ्लेम हम एकदम लो कर देंगे। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर। गैस का फ्लेम एकदम लो रखना है जिससे कि हल्दी और मिर्ची हमारी जले नहीं। तेल में ही हल्दी और मिर्ची को डाल देने से सब्जी का कलर अच्छा आता है। अभी यहाँ पर जो हमने ग्रेवी पीसी थी वो यहाँ पे डाल दी है। जार में भी मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इसमें यहाँ डाल देंगे जिससे कुछ भी वेस्टेज ना हो। अच्छे से मिला लेंगे।
चलिए इसमें अब हम बाकी के मसाले डालते हैं। एक चम्मच भर के हम यहाँ धनिया पाउडर डालेंगे, तीन चौथाई चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे और स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं। सारे मसालों को डाल के अच्छे से मिला लेंगे। अभी हम इसे यहाँ पर कवर कर देंगे और कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए इसे पकने देंगे या जब तक कि मसाला अच्छे से भुन ना जाए। सात मिनट बाद अभी आप देख सकते हैं मसाले के ऊपर ऑयल आना स्टार्ट हो गया है। It means मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। इसे एक बार हम अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अभी इसमें हम डालेंगे दो बड़ा चम्मच दही। दही को मैंने थोड़ा सा फेंट लिया है। इसे अब हम कंटिन्यूसली चलाते हुए मिक्स करेंगे। सब्जी में हमने थोड़ा सा दूध डाला है, थोड़ा सा हमने काजू भी डाले हैं, इसलिए मैं यहाँ मलाई नहीं डाल रही हूँ। बट अगर आप इसे रिच बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ इसमें थोड़ी सी मलाई भी डाल सकते हैं या दही और मलाई दोनों को मिक्स करके भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच हम इसमें अभी डाल देंगे गरम मसाला और एक चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी, जिसे हम पाम में ऐसे क्रश करके डालेंगे। दोनों को डाल के भी हम मिला लेंगे। यहाँ हम इसे फिर से कवर कर देंगे और दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। तीन मिनट बाद दही ने भी अपना ऑयल रिलीज़ कर दिया है। फिर से हम इसे यहाँ पर मिलाएंगे। ग्रेवी में से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब यहाँ पर हम इसमें डाल देंगे पानी। तो मैं यहाँ पे गर्म पानी सब्जी में डालेंगे जिससे कि ग्रेवी का कलर और टेस्ट एकदम मेंटेन रहे। तो मैंने दो बड़ा चम्मच भर के यहाँ पे पानी डाला है। सब्जी आपको कितनी पतली या गाढ़ी चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप पानी डाल सकते हैं। पानी डाल के भी इसे एक बार मिला लेंगे। अभी हमने जो कॉर्न्स बॉईल किए थे उसे हम यहाँ पर डाल देंगे। साथ ही जो हमने काजू फ्राई किए थे वो भी हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और एक हरी मिर्च जिसे मैंने ऐसे लंबाई में स्लिट कर लिया है डाल देंगे। सबको हम अच्छे से मिलाएंगे। ये सब्जी बिना प्याज लहसुन के बहुत टेस्टी लगती है, बट अगर आप प्याज लहसुन डालना चाहें तो प्याज और लहसुन की भी आप एक प्यूरी बना सकते हैं। फिर उसे आप थोड़ा सा भून लीजिए, बाद में टमाटर वाली प्यूरी डाल दीजिए। आगे का प्रोसेस सारा सेम रहेगा। सब्जी मुझे गाढ़ी लग रही थी तो यहाँ पर मैंने दो बड़ा चम्मच जितना गर्म पानी और डाल दिया है और इसे मिला लेंगे। अभी हम इसे यहाँ पर कवर करेंगे और पाँच से छः मिनट के लिए इसे पकने देंगे। पाँच से छः मिनट बाद चलिए सब्जी को चेक कर लेते हैं। तो जो ट्वेंटी परसेंट कॉर्न्स हमारे बाकी थे वो भी यहाँ पर अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। आप देख सकते हैं सब्जी का कलर, टेक्सचर सब एकदम बराबर है, कंसिस्टेंसी भी एकदम ठीक है। सब्जी हमारी बनके तैयार है। गैस का फ्लेम बंद करते हैं, इसे सर्व करते हैं। तो ये लीजिए हमारी मकई के दाने और काजू की बहुत ही टेस्टी सब्जी तैयार है।
आप इसे नान, पराठा, चपाती, राइस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये सबके साथ बहुत अच्छी लगती है। तो एक बार इसे इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।